सनातन को लेकर तमिलाडू सरकार में मंत्री उद्य निदी स्टालिन के बयान के बाद विवात तेज हो गया है इंडिया गड़बंदन में जहां अलग-अलग सुर सुनाई पढ़ रहे हैं तो वहीं बीजेपी से कुष्टी करण करार दे रही है केंद्रे मंत्री अनुराग ठाकुर कह रहे हैं कि कॉंग्रेस राम को ही कालपनिक कहती है कॉंग्रेस हिंदू आतनकवाद की बात कहती है उन्होंने जी निउस खास बादचीत में कहा कि सनातन को खत्म करने वाले हाक हो गए सनातन वहीं कवहीं है अनुराग जी एक बयान आपने सुना होगा मुंबई में जब आई इंडिया ये गड़बंधन की बैठक होती है उसके ठीक बाद तमिल नाडू के डीम के के नीता है उदे निधे स्टैलिन जिन्होंने ये कहा कि सनातन धर्म का सामूल नाश होना चाहिए और इसकी तुलना उन्होंने करोना, मलेरिया, डेंगो, मच्छर बता नहीं किस से किस से कर डाली क्या लगता है आपको इस बयान के पीछे क्या सोच हो सकती है सोच है किस तरह से सनातन धर्म को नीचा दिखाना सोच है कैसे हिंदूों को अपमानित करना एक के बाद दूसरा गवंडिया गटबंदन के नेता यही कर रहे है बेंगॉल में राम नौमी का जलूस निकलता है तो पत्थराव, बंब, गोली इससे हमले होते है यूपी बिहार के गवंडिया गटबंदन के नेता रामायन और मासीता पर अपशब्द कहते है कॉंग्रेस पार्टी राम को ही कालपनिक कहती है और कॉंग्रेस पार्टी यह तो एक बार नहीं अनेक बार हिंदू आतंक बात की बात करते हैं और अब रही से ही कसर इनके एक और गटबंदन के नेता ने सनातन धरम को ही खतम करने की बात कहती और उदर कॉंग्रिस नेता संदीब दिक्षित कह रहे है कि किसी की आस्था के साथ खिलवाड नहीं करना चाहिए दूसरी और किंद्रे मंत्री नित्यानंद राय ने कॉंग्रिस पर हमला बोलते वे कहा कि सनातन का अपमान वोट की खातित किया जा रहा है तोष्टी करन की राजनीती के तहट ऐसे बयान दिये जा रहे है वो उनका व्यक्तिका स्टेट्मन लोगा क्या है क्या नहीं है यह मैं नहीं जानता हूँ ना उसमें हमारा कोई विश्वास है ना उनके स्टेट्मन से कोई कांगरिस अपने आपको साथ जोडती है किसी भी धर्म के बारे में किसी के लोगो के आस्था के बारे में आपका अपना क्या विचार है वो आप अपने पास रखें इसको सारवज़नी के रूप से कहना और इस तरीके से कहना कि इसमें लोगों को एक बुchau लगे मेरे खाल है यह बहुत गलत है कि हर व्यक्ति हर विशे पर अपने आपको एक एक्सपर्ट बनाई गूमता ये भी रास्ट के बीच जो धर्म की अस्थापना करता है जो करतब सिखलाता है जो सेवा सिखलाता है जो सहानवूती का संदेश देता है जो सतकार का संदेश देता है जो साहस देता है जो सब को सहयोग करने की भावना देता है जो पूरा विश्व एक है उस भाव से प्रेडित करता है जिसको माने प्रधान मंतर जी बारवार कहते है सनातन यह है और तुष्टी करन के नीती के तहर बोट के लालच में सनातन का अपमान करना भारत की संस्कृति सब्यता का अपम करना हिंदू धर्म का अपमान करना यह बहुत हीं आपति जनक है उनको तो बिल्कुल जनता सबक सिखाएगी और साथ साथ उनको समर्थन करने वाले जो घमंडिया गटवंधन जो उसके पोशक बने हुए हैं उस गटवंधन को भी जनता उखार फेकेगी सनातन सनातन है सना सनातन को किसी भी तरह से अपमानित करने वाले लोगों को यह देश की मिट्टी बरदास्त नहीं करेंगे। बयान नुकसान पहुचा सकता है और इसलिए तमाम राजनेतिक दल इंडिया गटबंधन के जो है वो इस बयान से पल्ला जाड रहे हैं लेकिन बीजेपी कोई मौका चूपना नहीं चाहती है। इस बयान से खुश नजर नहीं आ रहे हैं और सूत्रों के मुताबिक आज शाम को जो मलिका अलजन खरगे के निवास पर एक बैठक होनी है। इंडिया एलायन्स के सबी फ्लोर लीडर्स जिसमें शामिल होंगे ये भी बताया जा रहा है कि शायद उस बैठक में ब्यान बाजी से बतने की जरूरत है। जरूरी भी बताया जा रहा है कई नेताओं की ओड़ से लेकिन इसमें चौकाने वाली एक चीज यह भी है कि कुछ एक नेता चाहे आप देखें अगर प्रियांक खरगे का बयान देखें या कार्टीजी दंबरम का बयान देखें कहीं न कहीं इससे सहमती जताते हुए बिन जता रहे हूं और साथ ही साथ जहां तक बात करें मुंबई में अब तक तीन मुंबई की बैठक मिलाकर अब तक तीन बैठक हुई है और जो क्षेत्री इस्तर पर है राजनीती की बात तो उसमें यह कहा गया है कि क्षेत्री इस्तर पर सब्दल अपनी राजनीती करेंगे बहुत बहुत निवाद एंजली इस पूरे अपडेट के लिए